दोस्तो नमस्कार आज आपको हम गर्दन दर्ध के कुछ एक्सरसाइज के बारे में बताएंगे अगर आप हमारे चैनल में नहीं हो तो चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें बहुत सारे लोगों गर्दन में दर्ध हो जाता है खिचाव पैदा हो जाता है उनके लिए कुछ एक्सरसाइज बता रहे जो उनके लिए काफी फायदे मंद होंगे आप पति दिन इसको करें और अपना गर्दन दर्ध से मुक्ति पाएं देखिए हातेली को इस पकार रख कर पूस करना है दस सेकेंड इस पकार होल्ड कीजिए इसी तरह होल्ड करके रहना है सड़ के तरफ से भी हातेली के तरफ से भी दोनों तरफ से पूस करना है फिर दुसरे हाप से इसी पकार करना है दोराना है और दस सेकेंड होल्ड करना है अगर आप इस पगार करते हैं तो आपका ब्लड सर्कुलेशन ठीक होता है और धीरे धीरे आपका दर्द कम होता है फिर दोनों हतेलियों को सर के पीछे ले जाकर फिर उसको पुष किजिए फिर उसी पगार हतेलियों को सामने रखकर फोरेड में कपार पे रखकर पुष करना है थोड़ा तागत लगाते हुए फिर उपर से हतेलियों को सर के उपर में रखकर पुष करना है फिर इस पगार दोनों हतेलियों को चिन पे रखकर पुष करना है फिर इसी पकार आप हमारे इस ब्यास को दोराते रहिएगा तो धीरे धीरे आपको काफी हद तक दर्द से मुक्ति मिलें